Hi students, Rubia Institute Alwar में आपका स्वागत है। बहुत बहुत हम पढ़ने जा रहे हैं depressioninfreezingpoint, हिमांक में अवनमन। ये बच्चों चौथी यानी कि फोर्थ colligativeproperties है, चौथा अणुसंख्य गुणधर्म है डाइल्यूट solution का। अब आज कल तो मैंने एक्चुअली में इसका डेफिनेशन वगैरह ये चीज़ें बताई थी। आज इस वीडियो में हम बात करते हैं दरअसल इसकी कैलकुलेशन पर, और कैलकुलेशन कैल, कैलकुलेशन जो करेंगे थर्मोडायनेमिक डेरिवेशन होगा, ठीक है। तो इसमें कुछ ग्राफ वगैरह प्लॉट करने पड़ेंगे हमें, उसके आधार पर हम इसे बनाएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों, पहली बात तो ये है कि यहाँ पर दो चीज़ें होंगी। अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन हमने ये बात कही थी कि ठोस और द्रव, जिस वक्त ठोस और द्रव दोनों की ही इक्विलिब्रियम में हो और उनके वाष्प दाब समान हो, तो वो जो टेम्परेचर होता है, जिस टेम्परेचर पर ऐसा होता है उसे हम हिमांक कह देते हैं। तो उस हिमांक के लिए हमने यहाँ कुछ उसके आधार पर ग्राफ प्लॉट किया है। इस ग्राफ को आप थोड़ा सा देखें, ये जो ग्राफ है ये देखो यहाँ से यहाँ तक, इसको देखेंगे। दूसरा ग्राफ ये वाला है, इधर हमने वेपर प्रेशर लिया है बच्चों वाई एक्सिस पर, और इधर हमने टेम्परेचर लिया है एक्स एक्सिस पर। हम ऐसा ही करते हैं जब डेरिवेशन करते हैं। चलो अब देखो, सबसे पहले एक बात मैं आपको दरअसल बता देती हूँ यहाँ पर कि हम एक बार आप इस ग्राफ को ज़रा देखें, इस वाले ग्राफ को आप देखें, यहाँ से मैंने लिखा हुआ है सॉलिड इक्विलिब्रियम वेपर। इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि सॉलिड वाष्प में बदल रहा है। जब सॉलिड वाष्प में बदलता है तो उस प्रक्रिया को, उस प्रोसेस को ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया या उसे सब्लिमेशन कहते हैं इंग्लिश के अंदर। अब ये विलायक जो सॉल्वेंट है उसके लिए ये ग्राफ है। तो हम जो कर्व बीसी है हमारा, बीसी ये वाला, इस पर हम बात करते हैं। तो बीसी कर्व में आपको देखना है, ये पी पर तो कौन सा टेम्परेचर है टीएफ, और P2 पर कौन सा टेम्परेचर है टी, ठीक है। तो टी टेम्परेचर मैंने आपको बताया हुआ है कि ये विलयन का हमने माना है, और टीएफ टेम्परेचर हमने बताया है आपको किसका है, ये हिमांक, ये हिमांक किसका है, विलायक का, ठीक है। अब देखो, अब हम बात करते हैं कि टी और P2, ये है इसका चीज़। अब इसके बारे में हम बात करने बैठे तो क्या होगा, ये देखो, क्लासियस कैलोपिरोन समीकरण हमें लगानी है ग्राफ बीसी पर। एक बार बीसी को देखो, ठीक है, देख लिया, वेरी गुड। अब प्रेशर पी और P two log P upon में पी टू लिख दिया। हुआ क्या है, सब्लिमेशन हुआ है, तो डेल्टा एच एस अपॉन में आर लिख दिया, one upon T upon minus one upon T F. पहले कम वाला लिखेंगे माइनस फिर ज़्यादा वाला ताप लिखेंगे, ठीक है। तो समीकरण एक आपका यहाँ पर बन चुका है। इसे सॉल्व कर लेना है, कुछ नहीं करना। ये अंतर तो होता है इतना, इसकी जगह आप ये लिख सकते हो यहाँ से, और इसका मतलब डाइल्यूट solution के लिए टी एफ और टी की वैल्यू में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता, ये लगभग बराबर होते हैं। तो अगर इनको हम इंटू करते हैं तो ये टी एफ स्क्वायर के लगभग आते हैं, तो उसकी जगह हमने टी एफ स्क्वायर इसको लिख दिया। तो यहाँ पर ये समीकरण दो हमारा आ चुका है। यहाँ पर delta S, delta H S जो है ये क्या है आपको समझ में आगे होगा, ये मोलर हीट ऑफ सब्लिमेशन है, ऊर्ध्वपातन की मोलर ऊष्मा है। अब यहाँ तो हुआ सब्लिमेशन, अब कर्व डी ई की हम बात कर लेते हैं। विलयन द्रव है और ये वाष्प में चेंज हो रहा है, ठीक है, <coughs> सॉरी। तो विलयन द्रव से लेकर वाष्प में अगर कोई चीज़ बदलती है तो इसका मतलब वहाँ वेपराइजेशन हो रहा है। तो इसकी तरफ भी देख लेते हैं ज़रा, ये ठीक है, इस तरह से ये तो प्रेशर हो गए, ये टेम्परेचर हो गए। लगा दो क्लासियस कैलोपिरोन समीकरण, ये लगा दिया हमने, ठीक है। इसको भी ऐसे ही सॉल्व कर लेना। यहाँ सब्लिमेशन की जगह, यहाँ सब्लिमेशन की जगह क्या हो रहा है, वेपराइजेशन हो रहा है, वेपर बन रही है, लिक्विड से वेपर बन रही है, ठीक है। तो ये समीकरण तीन हमारा यहाँ पर आ चुका है बच्चों। आगे बढ़ते हैं, कुछ नहीं, अब सॉलिड से लिक्विड के बीच का जो साम्य है उसे ज्ञात करने के लिए दो में से समीकरण दो में से तीन को घटा दो, इसमें से इसको घटाएंगे तो क्या होगा, देखो ये पी टू पी टू से कैंसिल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक आपने मैथमेटिक्स में एक फॉर्मूला सुना होगा, log A minus log B, तो इसको हम लिखते हैं एल एन पॉजिटिव वाला ऊपर ए बटा नेगेटिव वाला नीचे, है ना। तो इस तरह से हम इसे सॉल्व कर रहे हैं। कौन से वाले को, अगला वाला जो हमारा ये मटेरियल है ना, ये वाला। तो अगर मैं इसे लिखूं तो ये तो लॉग ए हो गया और ये लॉग बी हो गया। ये माइनस वाले टर्म को ऐसे लिख सकते हैं एल एन पी अपॉन में पी पी टू, ठीक है, बटा बटा बटे में अगर इसको अपन लिखेंगे तो ये पी टू नीचे चला, ऊपर चला जाएगा और ये पी वन नीचे, तो पी टू से पी टू कैंसिल हो जाएगा। तो फिर इसके बाद ये वाली वैल्यू आती है, ठीक है, ये वाली वैल्यू आती है। उस वैल्यू को जैसे लॉग है ना, लॉग पी अपॉन में पी अपॉन में पी वन, ये वाली बची, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, राइट। तो इसको कॉमन ले लो, जो जो चीज़ें इसमें आपको समान दिखाई दे रही है उनको कॉमन निकाल लो बाहर। ये भी है, ये भी समान है, आर भी समान है और ये, ठीक है, इनको कॉमन ले लिया और इसमें से ये माइनस हो गया। इनका जो अंतर होता है, सब्लिमेशन और वेपराइजेशन का जो अंतर होता है वो फ्यूज़न के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? फ्यूज़न के बराबर होता है। उसकी जगह, इन दोनों के अंतर की जगह हम डेल्टा एच एफ लिख देते हैं, ये लिख दिया, ठीक है, क्योंकि इसका मतलब ये होता है। चलो वेरी गुड, समीकरण चार हमारा आ चुका है। अब राउल का नियम भी यहाँ हमें लगाना पड़ेगा क्योंकि राउल का नियम यहाँ पे बहुत काम कर रहा है। तो राउल का नियम मोल भिन्न बराबर होता है इसके और ये ऐसे, इसे हमको क्या करना है बच्चों, सॉल्व कर लेना है, ठीक है, इसको हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो ये P जो है, नीचे वाला P, ये दोनों के बटे में है, दोनों के डिवाइड में, P अपॉन में P का मतलब एक होता है तो एक माइनस पी वन अपॉन में P लिख दिया हमने, बराबर एक्स टू। तो इसको अगर इधर ले जाएंगे तो ये माइनस में वन माइनस एक्स टू हो जाएगा। दोनों की तरफ लॉग लेने पर, लॉग लेंगे तो पी वन अपॉन में पी आ जाएगा, बराबर में L N one minus X two आ जाएगा। अगर मैं इसे उल्टा कर दूं, अभी तो ये पी वन अपॉन में पी है, फिर अगर मैं इसे एल एन पी अपॉन में पी वन कर दूं तो ये वैल्यू क्या हो जाती है, उलट जाती है, तो इधर वाला भाग नेगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो नेगेटिव लग रहा है, ठीक है, यहाँ पर नेगेटिव। तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं इस फॉर्मूले से, ठीक है, ये लॉग है, ये वन माइनस एक्स है, तो इसका मतलब ये आता है, तो इसे हमने उलट दिया तो माइनस माइनस से कट जाएगा, तो ये आएगी टोटल। इसको चार में रख दो, समीकरण चार जो आया था ना अभी, उसमें इसकी वैल्यू की जगह एक्स टू रख दो, लॉग पी अपॉन में पी वन की जगह एक्स टू हमें वहाँ पर रख देना है, ठीक है। चलो रख दिया, रख दिया तो हमारे पास समीकरण क्या आ गया है, समीकरण फिर यहाँ से डेल्टा इसको निकाल लो, ठीक है, डेल्टा एच एफ को निकाला हमने, डेल्टा एच ∆Tf को निकाला, सॉरी, तो ये, ये चीज़ें इधर चली जाएंगी, तो ये एक फॉर्मूला हमारा आ गया है पाँच, समझ चुके होंगे मेरे ख्याल से। तो यहाँ पर हमारा जो एक्स टू है वो मोल भिन्न है, और तनु विलयनों के लिए मैंने आपको समझाया है कि स्मॉल एन जो होता है, सॉल्यूट की मात्रा बहुत कम होती है, इसलिए एक्स टू बराबर एन अपॉन में कैपिटल एन होता है। एक्स टू बराबर हम नंबर ऑफ मोल का मतलब ये होता है, तो आप समझ गए होंगे, इसको सॉल्व कर दो, रख दो इसमें। और एम अपॉन में डेल्टा एफ जो होती है वो विलायक की गलन की ऊष्मा होती है प्रति ग्राम के लिए, latent heat of fusion per gram of solid solvent, ठीक है। तो इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं समीकरण सात के रूप में। यदि विलयन की मोललता एम हो तो एम मोल विलेय एक हज़ार ग्राम विलायक में घुले हों तब डब्ल्यू अपॉन में एम मोललता होगी, एक हज़ार में घुली हुई है, इसको सूत्र में रख दो, हज़ार एम बटा हज़ार, एम क्या है यहाँ मोललता है। अब इसको समीकरण आठ के रूप में लिख दो व्यवस्थित करके, और यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि व्यवस्थित करके लिखा हुआ है, तो Kf ये कांस्टेंट है, इसकी जगह पूरे को कांस्टेंट लिख दो। कांस्टेंट लिखने के बाद में यहाँ पर अगर m बराबर वन हो, यूनिटी हो, तब ∆Tf किसके बराबर हो जाता है, Kf के बराबर हो जाता है। Kf मोलल अवनमन स्थिरांक या हिमांक मितीय स्थिरांक या Cryoscopicconstant कहलाता है। इसकी परिभाषा इस तरह से होगी कि एक हज़ार ग्राम विलायक में एक मोल विलेय घोलने पर विलायक के हिमांक में अवनमन कोमा मोलल अवनमन स्थिरांक या क्रायोस्कोपिक स्थिरांक Kf कहलाता है। हिमांक अवनमन द्वारा विलेय का अणुभार निर्धारण हो सकता है। कुछ नहीं करना, इस वाले सूत्र को, जो वो ऊपर वाला सूत्र था उसमें से ये molecularweight जो है आप ये इधर पकड़ के इधर ला दो, इसको पकड़ के नीचे ले जाओ, बस ये molecularweight आ गया आपका, बस हो गई गणना। इससे आप molecularweight यहाँ पर निकाल सकते हैं। अब देखो, अब एक्सपेरिमेंटल डिटर्मिनेशन है, इसको नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं बच्चों। आज के लिए इतना ही। एक बार फिर से इसे देख लीजिए स्टार्टिंग से। ये डिप्रेशन है, इस हिमांक वह ताप होता है जिस पर ठोस और द्रव अवस्था साम्य होती है, इन दोनों का वास्तव समान होता है। ये हिमांक अवनमन है और ये पूरा इसका डेरिवेशन है। So thank you so much बच्चों, देखते रहिए, पढ़ते रहिए। आगे हम आगे भी बहुत सारी चीज़ें लेके आने वाले हैं आपके यहाँ पर। So thank you so much.